3 अप्रैल 2020 को coronavirus के मामलों ने वैश्विक स्तर पर 1 मिलियन का आंकड़ा पार कर लिया था। दुनिया का ध्यान coronavirus के मामलों पर केंद्रित था, जबकि चीन के लिए दक्षिण चीन सागर में व्यापार हमेशा की तरह ही जारी रहा। दक्षिण चीन सागर चीन के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? इस मार्ग पर कितना कारोबार किया जाता है? निगरानी करने वाले एक चीनी जहाज ने विवादित पानी में मछली पकड़ने वाली एक वियतनामी नाव को टक्कर मारी और उसे डुबो दिया। डूबे हुए जहाज पर 8 लोग थे। इसके अलावा 2 अन्य वियतनामी नाव को पकड़कर अपने कब्जे में कर लिया। पिछले करीब एक हफ्ते से चीन अपनी उपस्थिति दर्ज करवा रहा है और चीनी उत्पीड़न के ऐसे मामलों में लगातार तेजी देखने को मिल रही। चीन दक्षिण चीन सागर में अपनी स्थिति को और मजबूत कर रहा है, क्योंकि चीन के अलावा इस संसाधन संपन्न जलमार्ग में 5 और अन्य दावेदार हैं। ताइवान, वियतनाम, फिलीपींस, मलेशिया और ब्रुनोई इस द्वीप पर अपना दावा करते हैं। इन राष्ट्रों में coronavirus के 11,000 से ज्यादा मामले हैं। इन देशों में कोरोना संकट ने अधिकांश रक्षा गतिविधियों को बाधित किया है, लेकिन चीन में इसका असर जाहिर तौर पर कम रहा। coronavirus अब एक विदेशी संकट है और चीन अब अपने छोटे पड़ोसी देशों को अपना वर्चस्व दिखा रहा है। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज के लिए।